साथियों ये है 55 इंची का VU कंपनी का LED TV दोस्तों इसका मॉडल नंबर है 55QDV तो दोस्तों इसके नदर क्या प्रॉबलम है आप बड़े ध्यान से देखेंगे मैं लाइट आफ करता हूं फिर मैं आपको प्रॉबलम दिखाता हूं TV को मैं आउन करता हूं देखें रेड लाइट आई और चली गई तो साथियों ये खराबी क्या है ये कैसे रिपियर होगी step by step हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों इसमें दो तरह की खराबी हो सकती है या तो आपकी बैक लाइट खराब हो सकते है या बैक लाइट ड्रैवर से रिलेटेड कोई प्रॉबलम तो साथियों ये है इसका बैक साइड का इनर व्यू इसमें लगे हुए दोस्तों ये दो बूफर लगे हुए दोस्तों बूफर काफी हैवी लगे हुए साउंड इसकी बहुत अच्छी होगी एक और ये दो देख रहे हैं एक और ये दो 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 बूफर लगे हुए इस तो भी ध्यान से देख लेंगे और यह अपना प्राइमरी सेक्षन यह है मैं आपको वोल्टेज बिता दोस्तों इस पर क्या क्या वोल्टेज लिखी हुई ध्यान से देखेंगे जरा इसकी आउटपूट वोल्टेज है दोस्तों 12 वोल्ट 4 एंपेर 18 वोल्ट 1.5 एंपेर और LED बैकलाइट के लिए दोस्तों है 170 वोल्ट और 700 मिली एंपेर ठीक है दोस्तों यानि हमारी यह वेकलाइट जो है 170 वोल्टी मिल Еще और यहां चाह करेगे केशने दोनों प्रफ मेटर कई यहां लगाएँ और इसको में पघ़ल लेता हूं कहीं हिलना जा लिए दोस्तों मेल्टि मीट की तफ ध्यान देंगे नजर रखें मेल्टि मीटरी तरफ और मैं देखे युट कर करें हमारी backlight खराब हो सकती है तो मैं एक बार kommtुए ज़단 करें भी च्राब यह नहीं है उसके लिए करीं कि करेंगे अपना backlight driver tester ले लेलेते हैं तो सब लाइटा करने के लिए का होगा सब्सकु कर ने इस में से बेक लेट के अधार हूँ दोस्तों जो से कि आप देख रहें कनेक्टर यहां चिपका हुआ और यह दोस्तों दो फी तार लगें सका उना सारी कि सारी वैक लाइट हमारी सीरिस में होने की चांसिस ज्यादा है दोस्तों अब देखिए यह मैं एक बार यहां लगाता हूं प यही है दोस्तों कि हमारी बैक लाइट जो है प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रही क्योंकि हमें पता है हमारी 170 वोल्ट से ऑपरेट हो रही है तो हमें यहां पे 170 50 60 कुछ तो मिलती लेकिन देखिए ध्यान से देखेंगे दुबारा उन कर रहा हूं दोस्तों क्यावन हुई और फिर एकदम 300 हो गई तो इसका मतला दोस्तों हमारी जो बैक लाइट है इसके अंदर वो चुकी है वीक तो हमें सेट खोलना पड़ेगा और अपनी बैक लाइट चेंज करनी पड़ेगी स्टैप बाई स्टैप और फिर हम इस टीप को करेंगे वीजी टीवी बहुत ही स्पेशल तरीके से रिपेर होता है तो आपको देखना है कि वो सारे स्टैप फॉलो करने है और आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है दोस्तों ताकि आपको भी जो मैं सिखाने वाला हूं वो आप ध्यान से सीख सके तो सबसे पहले क्या करते ह युआ से पहले का स्टान Radka करना आपको हैं से और दोनों जानों स्ट्रैप सेसल कि अथा किवस्ति पहले क्राना और इन दोनों स्टैप को रखी तो बाहर आजाएंगे दोनों बाहर आगे अब दोस्तों यह दोनों स्ट्राप यहां से भी हमें निकाल देने ताकि जब बैक लाइट वगड़ा टेस्ट करें तो किसी चीज के साथ यह टेचिंग लेकर दूसरी साइट से टेचिंग लेकर वोई शॉर्टिंग वगड़ा क्रिये में देख रहे हैं इनको भी हमें साफ कर लेना है तो वह तरीका भी बताऊँगा कैसे साफ करने हैं दोस्तों साथी अब आपने करना क्या है इसका हमें खुलना होगा यह आउटर फ्रेम तो इसके लिए देख पा रहा हूं यहां पर एक दो तीम चार पांच छे और यह साथ प्लास्टिक के लॉक कसे हुआ तो इन सब को में खोलूँगा दीरे-दीरे स्टैब बाइस्टैब और दोस्तों यहां पर भी देखिए दोस्तों यहां पर भी ब्लैक कलर के पेच लगे हुए एक, दो, तीन, चार, और शायद उपर की साइड भी मैं देखता हूं पेच है क आउटर फ्रेम खुलेगा ना तब यह पेच वगरा हमें खोलने होंगे तो सबसे पहले हम नीचे के पेच खोल लेते हैं दोस्तों सारे यह नीचे के पेच खोलता हम साथो के साथ पेच खोल लेते हैं दोस्तों फटा भड़ से अकुब है है स्बमेंट रखे का स्जोड़े यह अपना सेंसर यहां से निकाल लेंगा दोस्तों तो टाइट लगा है विए कलीप अधादी मैं सेंचर भाद में दोस्तों यह सब आरे वापने तो आपको सारस सारे राधा एक सेंच को खोलले इसको सीधा करने के बाद इसके पेज खोलूंगा सारे ठीक है सिर्फ आपको समझाने के लिए इस अब किया गया है दोस्तो आपने जब काम करना है तो आपने करना कैसे इसको सीधा करके तब इसके अंदर जो भी कुछ खोलना है आपने सीधा करने के बाद ही खोलना है दोस्त यह scale board जो है न हमें ऐसे slide करके देखे, ऐसे कीच के slide करके बाहर निकालना है इस प्रकार से, समझ रहे है न जो मैं बताना चाहरा हूँ, इसी प्रकार से आप निकालेंगे, अब दोस्तो इसका outer frame में निकालेंगे, इसके लिए कि हमें TV को करना पड़ेगा सीधा, आपने क्या क आपने दोस्तो चेक कर लेना कोई पेच रहना गया हो बस, अब देखिए मैं इसको खोलने का प्रहाद कर रहा हूँ, जैसे कि देखिए एक पेज यहां रहे गया नो दोस्तो आप नहीं इस प्रकार से चेक कर लेना है देखिए दोस्तो यह उट लिया हमारा फ्रेम इस प्रकार से फ्रेम निकल रहा हाराम से बड़ी साफदानी पूरवक है कर दोस्तो है इस इसका आउäटर फ्रेम आ रहा है बाहर देखेंगात Um अ इसप्रका रखेंगे और देखिए दूस्तों और डश्ट पगर्वा में साफ कर लेंको अरऊ बहुत कॉनिक बिल्कुल नहीं करना इस प्रकार यह हमने अपना आटरा फेर्म नि!.. अपना करें बाहर जासा को बताए था स्श्टाइंग में इस इस को ढूं में पत्यों को धीरे बाहर करके ऐसे मैं बाहर ले कर आ रहा Jade की अफना इसकेल आगया बाहर इस प्रकार से ऐसा भी कर लेंगे इसको भी बाहर करेंगे दोस्तो हाओ Morocco यहां कि एसको शेव करेंगे जा तो आप इसको सेफ करेंगे इसी busnya सब्सक्राइब कर दोस्त्तों कर दोस्तों को इसकर दोस्तों करता हूं इसको गत्य को जो कया मैं इसके अंदर फसाके और टेप से चिपका देता हूं ठीक है ऐसे आप चाहो तो दोस्तो इसको बड़े ही ध्यान से दोस्तो इस प्रकार से यहां पेपर वाली टेप लगा सकते हो मास्किंग टेप दोस्तो आज में क्या है इस स्केल बोड को ऐसे ही चिपका देता हूं इस प्रकार से ऐसे यहां रखेंगे दोस्तो थोड़ा डस को साफ करेंगे दोस्तो लेकिन टेप आपने लगानी कैसी ध्यान देंगे जिस जगह कॉफ ना हो इस जगह आपने टेप का साथ ठीक है ऐसी दोस्तो दूसरी वाली साइट से करेंगे इस प्रकार से दोस्तो ठीक है ऐसी दोस्तो मैं यहां कर लिता हूं थोड़े थोड़े बड़े बड़े पीस काट के समाल के रखुंगा स्केल बोर्ड यहां लिया और ऐसे करते हैं और दोस्तों बड़ी साफधानी के साथ आपने काम करना है क्योंकि दोस्तों दो मिनिट की साफधानी आपका नुक्सान होने से बचाएगी और आपके टीवी को भी सेफ रखेगी अब यह हो गया दोस्तों अपना स्केल बोर्ड शेफ अब दोस्तों आपने क्या करना है तीवी को में थोड़ा आगे घीच लिया दोस्तों और अब क्या करेंगे दोस्तों यह मैंने ऐसे एक प्लास्टिक का यह बना हुआ है यह की अंदर जो फिल्टर होते हैं उसको काट के बना लिए ऐसे इस से क्या करना है दोस्तों आप कोई बैण की ले सकते हैं यहां कि आप कोई विजिस्टिंग कार्ट भी ले सकते हैं उससे भियाप कर सकते हैं आपने क्या सब्सक्राइब कर देक्श्चता हो सी com cutting यह गया तो दोस्तों स्क्रीन के चरों तरभ गुमा सबर् तो हमें पता चाले देगी यहां पे थोड़ा साथ कावा है ना हलका सा चाहाज यहां कि फुल चिपकी होगी तो हट गई अब ऐसे देख लेंगे को दोस्तो पैनल बड़ा है वो बड़ी साफधानी से काम करना है और यहां स्केल बोर्ड वाली साइड पर तो स्केल और कॉफ क साइड बे तो दोस्तो बहुत ही ध्यान से आपने करना है थोड़ा अटकाव सा लग रहा है मुझे जैसे कई बार के होता है स्क्रीन रखे रखे भी दोस्तो थोड़ी गमिंग के वेसे हलकी सी चिपक भी जाती है तो वो चीज भी हमारी यहां से दूर उने वाली है तीके सा आएंगे दोस्तो अपनी स्क्रीन और ऐसे एक और काट लगाता हूं यहां से दोस्तो मेरी वीडियो लंबी होती है लेकिन मैं पूरा प्रयाश करता हूं कि आपको पूरी-पूरी सावधानिया सब चीज मैं आपको बता हूँ क्योंकि दोस्तो हरेक अपना तरीका होता समझाने गा तो अब दोस्तो अप क्या करेंगे अपना पैनल इस जगए रखना है पहले रिगलेहे अपने पेनल उठा करती तुरन्थ वहां रख दीना इस परकार से देखिए दोस्तों मैं पैनल उठा लेना है कि हमारा पैनल सरकके दायं-भाय होर न जाए, कहीं गिरना जाए, ठीक दोस्टों. यह हमारे कार्ड है. दोस्तों, यह है मेरा address, आप चाहिए तुद्र कर सकते हैं. यहें दोस्तों इसका inner frame जो की चार part में बना है, एक, दो, तीन, चार, तो सबसे पहले हम नीचे वाला पार्ट निकाल रहे हैं दोस्तों, इसका अंदर दोस्तों क्योंकि टीवी को मैं हिलाना नीच आता हूं, तो इसलिए पहले निकाल लेता हूं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसमें लॉक कैसे हैं और वो कैसे खुलेंग दोस्तों, नाखोन की सवायता से ऐसे हटते जा रहे हैं इसमें कोई ज्यादा हाड लॉक नहीं है क्योंकि इतना बड़ा दोस्तों, फ्रेम चार पार्ट में ही बनाते हैं यह दोस्तों, यीचे का पाडRed हो गया, ये साईड गा आप दोस्तों चाहो तो इस पर लिख भी सकते हो left, right, top, bottom पहले दोस्तों उपर नीचे वाले खोलने हैं आपने ये तो मैंने खोल दिया side का लेकिन आपने उपर नीचे वाले पहले खोलने हैं उसके बाद आपने ये कोड़ना है side वाला और जब लगाएंगे ना पहले side वाले लगाएंगे फिर उपर नीचे वाले लगाएंगे पहले side वाले लगेंगे मतलब just रूल्टा करना होता है दोस्तों उसका प्रॉसेस का ना एक भूल गया इस प्रकार दोस्तों हिलाते जा रहा हूं । इस फ्रकार यहां से करोंगा क्योंकि दोस्तों टीबी बहुत बड़ा है जैसे कि मैने अपनी पिछली वीडियो में बटाया था जो रैड मी का 55-inch का LED ठीक किया था मैंने तो आपको आस टेबल काफी बड़ी होनी चाहिए दोस्तों और आपका पैनल जो है बहुत ही सेफ जगा रखा होना चाहिए दोस्तों अभी दिल्लियों बहुत तेज बारिश हुई है तो इसकी वे से कहा हम ज्यादा बड़ी हुई है और कर भी जल्दी आ गया था वुजे डाउड था कि दुकान में कही पानी नहां गया हो यह दोस्तों हमारा उपर वाला भी निकल गया अब साथ ही क्या करेंगे क्योंकि यह शीट भी काफी बड़ी है दोस्तों तो हम इन दोनों शीटों को भी अपने पैनल के पास रखेंगे देखे यहां पर यह चिप की हुए है छोड़ी थोड़ी तो इन चीजों को आमें ध्यान रखना है यह छोटी छोटी टेप लगिए दोस्तों इसके उपर अभी मैं देख नहीं पा रहा हूं कि आपको दिखाई दे रहा है नहीं दे रहा है यह हो आपको दिखाई दे रहा है ही हुआ कि जैसे हमने अपने पेनल को चैक किया थे खायता से ऐसे इसको भी च्रीक कर लें यenth आ तो कि लागा हुआ कोई जगा से शिपका हुआ बहुत ही शांदार बेंक्राइट दोस्तों मुथी जबर्दस्त देख हुआ लगे दोस्तों बेंक्राइडि की है है दोस्तो इसकंदर है टोटल कितनी लाइन देख रहे हैं यह देखिए है दोस्तो इसकंदर एक, दो, तीन, चार, पांच लाइने है является दो तीन, चार पांच, छे, साथ, आथ, नो, दध, ग्यारा, बारा, तेरा, 14. 14 LED की 5 लाइन हैं दोस्तों तो मैं बताता हूं यह कितने वोल्ट की हो गई एक LED तो दोस्तों देखते हैं हमारी LED कितने हो गई एक लाइन में 14 LED 14 इंटु 5 इंटु 5 ब्रावर हो गई दोस्तों 70 70 इंटु झाल मैं मालनों 3V की हैं तो दोस्तों यह स्भी तो 210 वोल्ट लेकिन हमारी साट पर कितना लिखा हुआ रहे हैं चाहिता है तो दोस्तों हमारी Azant 2 फीयों भ्राई कितनी बनती है तो दोस्तों यह च्छोटे च्छोटों पॉइंट यह हम डिस्केस करते हैं आप को प् बाद में काम करेंगे तो इसको यहीं इसके साथ चिपका दें दोस्तों आपने वीडियो काफी देखी होंगी लेकिन इतनी डीटेल में कोई समझाता नहीं है लेकिन मेरा प्रयास होता है कि मैं आपको एक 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 छोटी छोटी चीज भी बताऊं ताकि कोई अगर पहली बार खोले तो उसको सारी चीज आराम से समझ रहा है अब देखे दोस्तों फ्रेम जो है अंदर चिपका हुआ है टेप के साथ ब्लैक कलर की टेप लगई है यहां बड़ी साथानी से हम खोल रहे हैं इसको और सबसे पहले दोस्तों देखिए इसके अंदर यह लगे हुए लॉक तो यह भी हमें खोलने होंगे यह स्क्रीन को सपोर्ट देने के लिए काफी बड़ी स्क्रीन है ना कहीं लपक के अंदर ना गोज जा इसलिए यह सपोर्ट दे रखें स्क्रीन के अंदर एक दो तीन चार पांच छे सपोर्ट हैं दोस्तों इन छे के छे सपोर्ट को भी हम ख तेप को खीच रहा हूं मैं अब मैं इसका जरा यह दूसरी टेप आगरी दोस्तों यहां अभी पहले स्क्रीन का सपोर्टर देखता हूं यह कैसे खुलेगा मसलाइड होके उपर खिचके फिर अज़ाइड होगा देख दोस्तों जैसे कि मैंने देखा है इसको आपने उपर से उठाना है बीच में से उठाना और साइड में करना है को तूट गया कोही बात नहीं यह आसे निकलेगा दोस्तों कोई एका तूट जा तो कोई दिक्कत नहीं होती दोस्तों हम उसको वैसे ही लगा सकते हैं अदे के थोड़ा तो मैंने इसको उठाया और देखिए यह तूटके निकल रहे हैं सारे दोस्तों कच्छे हो चुगे हैं यह मैं पेच कस ले लेता हूं पेच किसी साहता से निका लूँगा इनको यह देखिए यह निकाला कच्छे हो रहे हैं दोस्तों यह बहुत यह ऐसे ही निकल लेंगे वैसे निकलनी पा रहे हैं यह यह निकलेंगे ठीक है दोस्तों देखिए दोस्तों मेरी गलती से आप शीखेंगे जो मैं गलती कर रहा हूं वह आप नहीं करेंगे ठीक है पेच कस लगाया क्योंकि दोस्तों नहीं तो बोर्ड खोलने पड़ेंगे आपको तब निकलेंगे यह और यह से देखिए ऐसे नि दोस्तो ये बैकक लाइट वह से बनिगे होई है इस प्रकार से सां ये हमारी बैक लाइट आ रही है बाहर यहाँ, यह भी दोस्तो चिपा हुए बहुनsis ati. पहले पूरा पूरा फिरेम कि यह मैंने हटा दी अब समें Exchange करता हूं इसको अब द्थोस्ते चेक लेते हे अपन कि अपनी यह बत्तु कितने ए द्धें कि यह और रूब यह इस वायर यह यह यहां से आरहे है म시면रCE के concurrent Uni 3 यह सब सौऱार गृइन Tradition से लिए पत्तु यह बनी हुई ए तो यह यह अपना backlight tester किया on एक कॉर्टनर से करेंगो दोस्तों ये माईनस ये प्लस ये दोस्तों ठीक है ये बार लाइन ठीक है ये ये भी ठीक है कि य भी ठीक है ये भी ठीक है ये भी-ठीक है अब इस साइड आया थे दोस्तों, तार छोटा है इसको तार को लगाता हूं यहाँ, अब देखेंगे साथ ही इस साइड, थोड़ा सा लाइट बढ़ाता हूं कैमरे की में, अब देखेंगे दोबारा टेस्ट करेंगे दोस्तों, यह माइनस यह प्लस, यह ठीक है, यह भी ठी दीन के 해 यह देखें दोस्तों यह खुराब है तेजान से दखें Г्ब एक और ये दू यह दो यह दो ग्लोग नहीं हो और दोस्तो देखें नहीं हो दोस्तो मार्किट ताकि हम अपनी सारी LED लेकर आ जाए ठीक है एक वैसे दोनों सेम लग रही है दोस्तो लेकिन फिर भी मैं पूरा एक पेर लेकर जाऊंगा इसको अलग कर लेते हैं और दीकिए यहां से अलग हो जाएगा इस प्रकाड़ी अलग हो गया दोस्तो इसको भी दोस्तो यहां से निकाल लेता हूँ मैं एक पेर निकाल रहा हूँ दोस्तो इतने बड़े LED के अंदर हमें प्रयास यही करना चाहिए कि सारी बैक लाइट चेंज करनी चाहिए रिपेरिंग के चक्कल में नहीं पढ़ना चाहिए इसकी क्योंकि दोस्तो इतना महेंग इस प्रकार से आप भी अपनी सारी बैक लाइट को निकाल सकते हैं दोस्तो इजी ली और दोस्तो प्रयास हमें से यही करना चाहिए कोई भी कंपोनेंट आप निकाल रहे हैं न सेफ और सुरक्षित निकले ताकि अगर कोई इनकेस कुछ दिक्कत हो तो हम उसका यूज कर सक तो इस प्रकार से दोस्तो मैं यह देखते हैं यह दोनों LED सेम हैं यह में दोस्तो बिल्कुल सेम है ऐसी कोई बात नहीं है तो यह वाली हमें चाहिए होंगी दोस्तो पांच पीस चाहिए होंगे दोस्तों, तो यह वाली दस पीस हम ले आते हैं, ठीक है? साथो तब तक میں सारी बैकलाइट निकाल देहीं, ऐसे चाकू या ब्लेंड लेना है कोई, इस परकार से दीरे ऐसे करेना है, कट3 इस परकार से सारी कि सारी बैकलाइट हो जाएंगी अलक साधक है कि देख़े नहीं किस परकार से अलक होती जा रही है इसी पकार से दोस्तों मैं सारी बैक लाइट को अलग कर लेता हूँ इस पकार दोस्तों सारी बैक लाइट हो गए अलग इन सब को हम बाहर कर लेते हैं इस पकार से इस पकार दोस्तों सारी बैक लाइट हो गए अलग दोस्तों इस backlight को क्या है यह glue से चिपका है इनोंने किसे glue से heavy glue से तो इसके बीच में क्या है surface और इसके बीच में gap हो गया तो हिसकी LED की जो इस LED strip की जो heat है ना हमारी body की साथ transfer होने में शायद दिक्कत आ रही होगी इस वे से भी यह ज्यादा खराब हो रही है इस model की तो दोस्तों मैं कोशिच करूंगा कि देखिए जैसे हमारी fitting बनी है तो इसमें पेचो की जगा बनी है तो मैं ढूंड के इसके लिए पेच ले आता हूं और पेचो से अपनी नई LED backlight प्राइट को कच दूँगा यह पुराणी वाली तो दोस्तों यह हमारी और यह नई backlight हाग आ चुकी हमारी तो मैं इसको टेस्ट कर लेता हूं पहला पुरानी परानी धेक लाईट को ट्रेस्ट कर लेता हूं ताकि हमेंट पिट करने के बाद कोई दिक्कत ना हो दोस्तों स यह नेगिटिव और भी पॉजिटिव तो दोस्तो इस दोनों को पॉईंट जो सेम है ठीक है ज्ञाथ आप देख भा रहे है नेगिटिव यह पॉजिटिव यह नेग पॉजिटिव ठीक है इसी पकाड से मैच करा लेना पहले ठीक है पुरानी वाल को साइड रखते हैं, सारी बैक लाइट को मैं एक साथ करता हूँ, अब दोस्तो वन बाई वन हम टेस्ट करते को चले जाएंगे इस बैक लाइट स्टिप को, यह देखें, 300 वोल्ट आ गई, यहां लगाएंगे दोस्तो, यहां से स्टार्ट करते साथ है पहले नेगिटिव, और यह पॉजिटिव, देखें दोस्तो, 19.4, 19.4, 19.4, ओके, 19.4, ओके, 19.4, ओके, इसी पकार से दोस्तो, अपनी सारी बैक लाइट को हमें टैस्ट कर लेना लगानी के पहले, तो इस प्रकार हमारी सारी बैक लाइट ठीक है जाती हो, अब मैं दोस्तो क्या करूँगा, कि मैं इसके लिए पेच ढूंड लेता हूं, और देखिए जो सरफेस पे जो थोड़ा बहुत गमिंग, गलू बगरा लगी हो, वो आपको साफ कर लेनी है, ताकि आपकी बैक लगने में कोई दिक्कत ना हो, तो साथिव अपनी सारी बैक लाइट स्टिप्स को इसके अंदर लगाता जाता हूं, पहले एक साइट से पांच लीडी स्टिप्स को लगाएंगे, और इनके कनेक्शन में जोड़ता जाओंगा हाथ हाथ और इसके अंदर दोस्तो मैं जो है चलूँगा, यह दोस्तों पेच में ले आया हूँ, जो काम कमपनी ना कर सकी वो हमें करना है, दोस्तों कमपनीया जो है एक एक पैसे बचाने के चक्कर में लगी रहती है, तो कई चीजों का वो शॉर्ट कट ढूंड लेती हैं बाद में, जबकि उन्होंने स्टार्टिंग उके चीज़ुड ही लगाया हूँगे, इसके और कपैस बूदर, अपैसे अनका पीक करता हूं मैं, compete लगाने के बाद दोस्तों सर्ट करके किपनेकर कों में टाईट करते जाने दोस्तों इसी परकार से सारे कनेक्टर लगा के फिर मैं आपको ये light on करके दिखाता हूं ठीक है यह हो गए अब इस साइड चलते हैं दोस्तों अब दोस्तों इसको मैं on करके देख लेता हूं अब साथियों टेस्ट करते हैं अपनी ये backlight देखिए सेंसर मैंने इसके लगा दिया है निकाल के देख रहे हैं अब मैं light करता हूं on red light आ चुकी है ये stand by से release करता हूं और देखिए दोस्तों हमारी backlight देखिए इतनी ज्यादा रोशनी आरे है दोस्तों अब मैं इसको बंद कर देता हूं और पैनल लगाने की तियारी करता हूं तो देखा दोस्तों इस प्रकार से हमने backlight बड़ी easily बदल लिये लेकिन दोस्त तो इससे भी आपको काफी knowledge मिलेगी तो अब मैं दोस्तों इसका inner reflector लगा देता हूं यह है दोस्तों इसका inner reflector इसमें भी दोस्तों उल्टे सीधे का ध्यान रखना है अपने उल्टा आप लगाने ही का होगे मुचे पता है क्योंकि सीधा ही लगेगा कंपनी के अंदर इस चीज का फाइदा रहता है दोस्तों फिटिंग प्रॉपर होती है अब दोस्तों जो इसके स्क्रीन का सपोर्ट है बीच का जो लॉक है उनको लगा देना है हमने यह वाले इनको लेंगे और लगाते जाएंगे जिस प्रकार से हमने खोला था उसी प्रक कि उसके बाद ही दोस्तों हमें आगे बढ़ना है अब साथियों लगाये थे हैं यह अपने लॉक उसके लिए दोस्तों क्या करें थोड़ी थोड़ी गुरू लगा देंगे बीच में ताकि हमारा लॉक इदर उदर भागे ना देंधर दोस्तों यह लिए लूक और यहां रखेंगे मड़ी साफधानी से यहां रखा इसके अंदर रखा और देखें से स्लाइट कर देंगे यह दोस्तों तूटकर ही लगेंगे तूटकर ही निकलेंगए ऐसे ही हो रही है इनकी ह Information फिन्रेसे पु़राने हो काफी कच्छ ताइप के हो गए ना यह किसी प्रकार से हमें लगा ले लें दोस्तों ऐसी कोई बात नहीं है कि यह बैठ गया अब साथियों ले ले लेते हैं इसकी ये डिफ्यूजर शीट्स दो है जो की और ऐसे इसको दोस्तों उठाएंगे और ऐसे ही लगा देंगे साथ दानी पूर्बंग पहले इसको बेठा लेना है दोस्तों में पहले एक शीट को किनारों में पसाएंगे यहां लग गई और यह यहां दोस्तों पहले एक वह एक एक जगह से करते हो जाना काम पो यहां लग गई है और ही स्केट ऑं इसको चपका देने है दोस्तों इसको साथ तक यह हुमारी शीट वगर्या हिलेना थीक है ऐसे इस साइड पर था न हिल लग चुका यह दोस्तों अब видим दोस्तो ऊपर का नी-चे का लेफ्ट और राइट लगाएंगे इनार फ्रेम लगारे हैं दूस्तो सब्सक्राइब यह हमारा इस साइड वाला है तो देखेले इस साइड से लगाएंगे पहले रलेफ्ट और राइट लगानें दूस्तो इस प्रकार दोस्तों इसके लॉक लगाते हो जाएंगे जब तक लॉक नहीं लगेंगे दोस्तों सेट नहीं होगा आपने जान लेना अच्छी तरह यह लॉक लग गए दोस्तों एक साइड के आप इस साइड का आ जाते हैं यह लग जाती हो यह नीचे वाली साइड का लगा रहे हैं साथ हो बड़े ध्यान से और दोस्तों अपने पैनल का भी ध्यान रखें हैं कहीं यह नहों कि आगे पीछे करने के चकर में पैनल से टकरा जाएं यह यहां अब यह दोस्तों उपर वाली साइड का ठीक है उसी करकार से जैसे बाकी लगाए है इस साइड से चेक करता हूं पहले कि देखिंव लगता जा रहे ना एक ज़गा से लगता जागा पर दोस्तों लगता ही रहता है अराम इस पर कोई दीकत नहीं वती को यह जो नहीं होता लेकिन दोस्तों आपने दो बाड च्र hoc करना है कि हमारा है इनेर अव्ले में अच्छी तरह में लगाए यानि क्योंकि दोस्तों आपका पैनल का जो सारा दारोमदार जो है इसी पे के उपर ही होता है देखिए यह क्लिक होके अच्छी तरह लगेगा नहीं न तुब तुक समझे लिजा आपका कुछ में कुछ दिक्कता है अब देखिए टेप इसके अंदर अडगी न बीच में मैं चेक क कर लेना देखिए जैसे हिल रहा है ना इसको स्थिर करेंगे तो मैं यह दो तीन जगा कुछ लगाता हूं यह से लगा दी तेप यहां और एक और लगाता हूं कुछ तो साथियो अब लगवाग हमारा फ्रेम स्टेबल हो चुका है अब साथियो अपना डिस्प्ले उठाना है और सीधर इसको पर लगा देना है लेकिन उससे पहले आपने इसको कर लेना कोई डस्ट बगरा का पार्टिकल आपके पैनल के बीच में ना हूँ कोई बाल बगरा शांत मन से उठाना है, कोई disturbance नहीं, मोथी साफदानी से उठाया, देखे इस प्रकार से उठा लिया, और corner पर रखा, इधर corner पर रखा, और बड़ी साफदानी से धीरे धीरे, अपनी डिस्प्ले को इसके बीच में रख देंगे दोस्तों, और दोस्तों, चांस की बात है, मार तो उसके लिए, मैं दोस्तों थोड़ा सा-पैनल को बीच में से खीच रहा, हलका सा. दोस्तो यह अपनी स्केल बोर्ड इसके अंदर लगाएंगे बड़ी साफदानी से इसके अंदर फसा देता हूँ दोस्तो शायद आपको दिखाई नहीं दे रहे होगा तो इसके लिए कोई मैं अभी कुछ करनी पाऊंगा क्योंकि मुझे सेफ्टी जरूरी है दोस्तो जलदवाजी नहीं करनी है आपने, बड़ी श्हाभधानी से मैं इसके अलगाने जा लिए गुशे को अखर्ण जरू में, हिसे पूंक प्रेसकं पावला से ऑason修 आपने तो हैं इसके नांतलav लेलाई जा काल दियए कॉंहों से यह जोड़ को ने जरूवरंइन यह रिस्क होता है दूद है अब यह हमारा आउटर फ्रेम लग गया, अब दोस्तों इसके मैं पेच लगा रहा हूँ, नीचे वाले साथ पेच लगा रहा हूँ साथ ये पहले, ये साथ पेच होगे दोस्तों नीचे के, बगल के भी मैं दो-दो पेच लगाएता हूँ पहले, ये साइड के पेच, इस पर और दोस्तों टीवी को टेबल पर बिछाने से पहले देख लेंगे कुछ देखिए जैसे पेज पड़ा था यह पॉइंट पड़े थे इनको आपने उठा लेना दोस्तों जरूर यह हमारे पेच दोस्तों लग चुके हैं अब मैं इसकी एलवीडियास केबल बगरा लगा के मैं आपको यह ओन करके दिखाता हूं अब दोस्तों केबल हम लगा लेते हैं यहां देखिए दोस्तों इसकी जो है लाइन बिल्कुल सीधी जानी चाहिए बोड के अंदर और यह अटक जाएगी देखिए अटक गई ने यहां और इस प्रकार से करेंगे बंद ऐसे इसको दोस्तों इसको यहां अंदर कर दिया और देखिए अटक गई ने यहां को भी इसमें खाचे बने दोस्तों यहां और इसको कर दिया बंद इस प्रकार से दोस्तों इसको भी यहां लगा देंगे, सबसे पहले दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था, कि हमारे पट्टे गंदे हो रहे हैं, तो दोस्तों इसको आपने क्या करना है, ऐसे एरेजर वाली रवर्ट लेनी है, और इससे साफ करना है, ऐसे साफ कर लेना आपने, बहुत ही अच्छी तरीके से, इ देख रहे हैं, पहले देख रही थे और अब देखिए, यह होगा यह देखिए, इस वाले को देखिए और इसको देखिए, दोस्तों फरक नजरा रहा है, चमक में भी और क्वाल्टी में भी देख रहे है, इस पकार से इसको अब मैं इसको भी साफ कर लेता हूं दोस्तों, लगबग मुझे सही लग रहा है अब ये दोस्तों मेटल बाली टेप जो की स्टार्टिंग में हमने अटाई थी यहां से इसको लगा रहा हूं यहां ताकि हमारी ग्राउंड अर्थिंग अगरा बन जाए अच्छी तरह कि एसे ही यहां और आप लगा देंगे अपने यह स्ट्राप दोनों दोस्तों हो सकता कुछ पॉइंट आपको दिखाई ना दे क्योंकि कैमरे को मैंने कि थोड़ा उपर नीचे कर रहा हूं बार बार तो कई बार क्या है फ्रेम कुछ आउट भी हो जकते हैं यह लग गया दोस्तों इसी पकार से इसको लगाएंगे अच्छी तरह लगाके दोस्तों ऐसे देखींगे यह लग गया और यह लाइन बिल्कुल सीधी होने चाहिए अब मैं टीवी चला के चेक कर लेता हूं एक बार दोस्तों मैंने टीवी चला के देखा तीवी के ओपर गया कुछ लाइने फटी-फटी सी पिक्चर आरी तो मु हमें डाल देंगे ना तो HDMI भी तुरंत कनेक्टर यह देखिए यह यह देखिए कनेक्टर यह यह थोड़ा तो मैं सॉफ्ट ब्रूस लेका आता हम जरा देखिए मैं थोड़ा से इसको साफ करता हूं देखो ब्रूस से यह यह मैटल की तारो वाला ब्रूस है दोस्तों आप तो आप भी ले सकते हैं अब इसको लोगा कर फिर दुबारा टेस्ट करता हूं साथी उजय सगे मैं ने बताया है कि इसमें पिक्चर फटी फटी आ रही थी फटी फटी का मतलब है एक लाइन ठीक आ रही है दूसरी लाइन ख़राब, एक लाइन ठीक दूसरी लाइन ख़राब जो मेरे अपको पता है यह वाल्ट इसप्रकार का होता है तो दोस्तों इसमें क्या यहां लगए है लगें यह 100 Ohm कीstat है तो मेरे पास 100 Ohm की ओसी Tranships थी एर गी मैं पास डॉसको आपको दिखानी पाया जो ख़राबी थी अगर मैं Confederate आपको एक बार फिट करने से पहले इसको चला के जरूर देखने हैं, क्योंकि चला के देखने से क्या हमारी स्क्रीन में कोई प्रॉब्लम है, कोई picture brightness, contrast और कोई xyz को अगर दिक्कत हो, तो वह हम उसको खुले में ही solve कर सकते हैं, तो साथ हो, अब मैं इसको fit करता हूं, और आपको चला के दिखाता हूं, यह सबस इस पर view लिखा आएगा पहले, यह दोस्तो विए लिखा रहा है, इसमें कहा होता है, ऐसे पतली-पतली लाइन है, पूरी screen पे पतली-पतली लाइन है, जैसे एक line picture है, एक line नहीं, एक line नहीं, इस प्रकार से तो बार इक बार एक line इस पर नजर आ रही थी, जो कि fault मैंने आ कि fog है, और हमारे जवान, जो हमारे आर्मी के तीनों सेनाओ के जवान, अपने साहस का production करते हुए, आप एक बार देख लीजी ज़रा, ध्यान से दोस्तों, देख रहे हैं दोस्तो, picture quality देखी दोस्तो, बहुत ही बैटरीन है, बहुत ही जबर्दस, तो साथियो, इस प्रकार किया हो, तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, अगर नहीं किया है, तो प्लीज आप मेरा चैनल सब्सक्राइब पर लिजिए, तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, अपनी अगली इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए, थेंक्यू दोस्तों